प्रिय विद्यार्थियों, आज के क्लास में हम लोग देखेंगे कि चूँकि चीन लगातार भारत को चारों तरफ से घेर रहा है और भारत को न केवल चीन सामरिक रूप से स्ट्रेटेजिकली घेर रहा है, बल्कि चीन आर्थिक रूप से भी भारत को चारों तरफ से घेर रहा है। तो ऐसी स्थिति में जब चीन भारत को चारों तरफ से घेर रहा है और हिंद महासागर में आपने देखा कि अपने सामरिक प्रभाव को स्थापित करने के लिए उसने अनेक बंदरगाहों का विकास किया है। जैसे आपने देखा कि पाकिस्तान में चीन के द्वारा ग्वादर बंदरगाह को विकसित किया गया है। खुद आपने देखा कि श्रीलंका में हम्बनटोटा बंदरगाह को विकसित किया गया है। मालदीव में मरामाओ बंदरगाह मरामाओ बंदरगाह जो पनडुब्बियों का भी एक बहुत बड़ा जानते हैं पोर्ट माना जाता है और सबमरीन्स इसके नीचे माना जाता है कि 40 से अधिक संख्या में हैं। तो मरामाओ में, मरामाओ मालदीव में भी चीन के द्वारा नौसैनिक बंदरगाह विकसित किया गया और अभी इसको और विकसित किया जा रहा है। बांग्लादेश में चटगांव बंदरगाह का विकास जो है चीन के द्वारा किया जा रहा है और म्यांमार में कोको द्वीप पर इसके द्वारा नेवल बेस बनाया गया है और यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक निगरानी संयंत्र स्थापित कर दिया गया है। इसके अलावा भी हिंद महासागर में अनेक क्षेत्रों में, खुद आपने देखा सेशल्स में, केन्या में, इन सभी क्षेत्रों में चीन के द्वारा अपनी उपस्थिति दर्ज कराई गई है। तो भारत को एक तरीके से आर्थिक एक प्रकार से सामरिक रूप से चीन ने काफ़ी अधिक घेर दिया है। और इसी तरीके से आपने देखा होगा कि चीन आर्थिक घेरेबंदी भी कर रहा है। जैसे आपने देखा कि चीन के द्वारा पाकिस्तान के साथ सबसे पहले मुक्त व्यापार समझौता किया गया, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया गया और अभी आपने देखा कि 8 दिसंबर 2017 को मालदीव के साथ भी चीन के द्वारा मुक्त व्यापार समझौता किया गया, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया गया, जो बहुत अधिक चर्चा में है। इसके अंतर्गत जो मालदीव के साथ चीन के द्वारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया गया, मुक्त व्यापार समझौता किया गया है, इनमें पंचानवे बस पंचानवे वस्तुओं से अधिक वस्तुओं पर जो है शुल्क की दरों को शून्य बनाया गया है। और आपने देखा कि जो मालदीव के साथ एफटीए समझौता था, मालदीव की संसद ने उसे एक घंटे से भी कम समय में पास कर दिया और उसे जनता के विचार हेतु भी नहीं प्रस्तुत किया। इससे पहले मालदीव के राष्ट्रपति अब्दुल्ला अमीन ने दिल्ली में कहा था कि मालदीव सबसे पहले एफटीए समझौता, मुक्त व्यापार समझौता भारत के साथ करेगा और फिर किसी अन्य के साथ करेगा। लेकिन आपने देखा कि मालदीव के द्वारा चीन के साथ ही मुक्त व्यापार समझौता किया गया। तो इस प्रकार से यहाँ क्लियर हो जाता है कि चीन न केवल भारत के चारों तरफ से सामरिक घेरेबंदी कर रहा है, बल्कि आर्थिक घेरेबंदी भी कर रहा है। तो ऐसे स्थिति में यह देखने की आवश्यकता है कि भारत जब चीन चारों तरफ से घेर रहा है तो भारत क्या कर रहा है? क्या भारत इस संदर्भ में अपने को कुछ तैयार कर रहा है या इस संदर्भ में भारत की तैयारी किस प्रकार की है? इन बिंदुओं को हम लोग चर्चा करना चाहते हैं। तो आप सभी लोगों ने देखा कि चीन 2005 से the strings of pearl policy, मोतियों की माला रणनीति के अंतर्गत हिंद महासागर के क्षेत्र में सैन्य ठिकाने और बंदरगाहों को और अप, जो है अपने प्रभाव को लगातार स्थापित कर रहा है। 2005 से इसलिए कि अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने कहा, माना है कि 2005 से ही चीन रणनीतिक स्तर पर हिंद महासागर में अपने सैन्य ठिकानों का तेज़ी से विकास करने लगा है। तो इस नाते 2005 से चीन के द्वारा मोतियों की माला रणनीति को शुरू किया गया। तो भारत ने इस संदर्भ में क्या किया? तो भारत ने इस संदर्भ में प्रोजेक्ट मौसम को शुरू किया है। 39 देशों में भारत अपने प्राचीन सांस्कृतिक व्यापारिक संबंधों के रिवाइवल के जो है नाम से इन देशों के साथ अपने संपर्कों को मजबूत कर रहा है और अपने संबंधों को मजबूत करने के साथ भारत अपनी उपस्थिति भी इन देशों में दर्ज करवा रहा है, जिसमें आपने अगर आप देखेंगे तो प्रोजेक्ट मौसम की एक बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाती है कि सेशल्स द्वीप में भारत के द्वारा जो है एक बंदरगाह के विकास पर काम शुरू किया गया है। और आपने देखा कि सेशल्स द्वीप में एक द्वीप है फ्रिगेट द्वीप, इसको आप पीटी के हिसाब से भी ध्यान रखेंगे। फ्रिगेट द्वीप में भारत के द्वारा Indian National Centre for Ocean Information Services के द्वारा जो है एकीकृत सूचना प्रणाली विकसित करने के के जो है माध्यम से अपनी उपस्थिति को दर्ज कराया गया। और यहाँ पर हम लोग कई सेंटर विकसित कर रहे हैं, जिसमें regional integrated multi hazard early warning system को भी हम लोग स्थापित कर रहे हैं। और इसके अलावा जानते हैं वहाँ पे कई नेवल और कैपेबिलिटी वाले राडार भी स्थापित कर रहे हैं। अर्थात भारत ने सेशल्स के फ्रिगेट द्वीप में जो प्रयास शुरू किया है उसमें सफलता मिली है, ये प्रोजेक्ट मौसम का ही पार्ट माना जाता है। इसके अलावा मॉरिशस के साथ, इसके अलावा मॉरिशस के साथ भी हम लोगों ने जो है समुद्री क्षेत्र में निगरानी बढ़ाई है और समुद्री क्षेत्र में जो है इस निगरानी के माध्यम से इस क्षेत्र में होने वाले प्रयासों पर वॉच करना शुरू किया है। यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण पहल है। अर्थात मोतियों की माला जो नीति है उसके काउंटर में भारत की कौन सी नीति है? प्रोजेक्ट मौसम नीति है। और प्रोजेक्ट मौसम नीति के अंतर्गत सेशल्स द्वीप में, मारा मॉरिशस द्वीप में भारत ने अपनी स्थिति को मजबूत बनाया है। इसके अलावा भारत के द्वारा अंडमान निकोबार में राडार अंडमान निकोबार में राडार स्टेशन स्थापित किया गया है। अंडमान निकोबार के किस द्वीप में राडार स्टेशन स्थापित किया गया है? अंडमान निकोबार के नारकोंदम द्वीप में भारत के द्वारा राडार स्टेशन स्थापित किया गया है। तो यह भी हमारा प्रयास माना जाता है कि जो मोतियों की माला रणनीति के तहत अंतर्गत चीन द्वारा लगातार हिंद महासागर के देश क्षेत्र में अपना फैलाव किया जा रहा है, तो उसको रोकने का यह एक बड़ा जो है प्रयास या उसको उसके उसको काउंटर करने का एक बड़ा प्रयास ये माना जाता है। इसके अलावा आप जानते हैं भारत के द्वारा वियतनाम के साथ रक्षा सहयोग स्थापित किया गया है, वियतनाम के साथ सामरिक समझौता किया गया और 2015 में ही आपने देखा कि वियतनाम के साथ भारत ने सामरिक समझौता किया है। तो यह भी चीन के को काउंटर करने की दृष्टि से ही देखा जा रहा है। आप सभी लोग जानते हैं कि वियतनाम की सेना बहुत मजबूत सेना मानी जाती है, क्योंकि वियतनाम ने अमेरिका को भी वियतनाम युद्ध में हरा दिया है। देखिए, एशिया में सैनिक रूप से तीन ही बड़े देश माने जाते हैं, जिसमें वियतनाम की सेना सबसे अच्छी मानी जाती है, फिर जो है भारत की सेना और चीन की सेना मानी जाती है। और इन तीनों देशों को सहयोग करने वाला देश यूएसएसआर ही था। यूएसएसआर ने 1971 के सामरिक समझौते के अंतर्गत भारत को मजबूत किया और यूएसएसआर ने ही वियतनाम युद्ध के दौरान अमेरिका से लड़ने के लिए वियतनाम को मजबूत किया। और यूएसएसआर के ही जानते हैं सहयोग से चाइना के मिलिट्री का और चाइना के पावर का विकास हुआ है। तो अगर इसमें भारत और ताइवान दोनों, भारत और वियतनाम एक साथ आते हैं तो निश्चित रूप से चीन के उभार को रोका जा सकता है और एक बड़ी मजबूत स्थिति बनाई जा सकती है। तो भारत ने वियतनाम के साथ रक्षा सहयोग, सामरिक सहयोग स्थापित किया। इसके अलावा आपने देखा कि भारत के द्वारा ईरान में चाबहार बंदरगाह बनाया जा रहा है। यद्यपि इसको बनाने के लिए बहुत पहले ही समझौता हुआ था, लेकिन चूँकि ईरान के ऊपर जो है प्रतिबंध लगा दिए गए थे परमाणु कार्यक्रमों के नाते। सोचिए, हम लोगों ने 2003 में चाबहार बंदरगाह बनाने के लिए समझौता किया था, लेकिन चूंकि ईरान के ऊपर परमाणु कार्यक्रमों के नाते प्रतिबंध लगा दिए गए, जिसके नाते हम इसे बना नहीं पाए। लेकिन 2015 में Iran P five plus one agreement हुआ और ईरान जो है परमाणु कार्यक्रमों को जो है रोकने के लिए तैयार हो गया, जिसके नाते 2000 में पुनः मई 2016 में भारत ने चाबहार बंदरगाह को लेकर के दोबारा समझौता किया और अब अब इसका तेज़ी से विकास हो रहा है। तो चाबहार बंदरगाह हम लोगों ने जो बनाया है, वो चीन के द्वारा पाकिस्तान के बलूचिस्तान में बनाए गए ग्वादर बंदरगाह से सिर्फ बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो इससे हम लोग जो है यहाँ पे ग्वादर पे बनाए गए चीन के बंदरगाह के काउंटर की स्थिति में क्षमता प्राप्त करेंगे। तो यह भी एक बड़ा कार्यक्रम माना जाता है जो चीन के द्वारा घेरा गया। इसके अलावा बांग्लादेश के साथ भारत ने समझौता किया है कि भारत अपने कार्गो अब चट कार्गो के लिए अब चटगांव बंदरगाह का उपयोग करेगा। तो भारत अपने जो है कार्गो के लिए चटगांव बंदरगाह का उपयोग करेगा। इसको भी इसी चीन के मोतियों की माला रणनीति को काउंटर करने के संदर्भ में ही देखा जा रहा है। तो यह भी एक बहुत बड़ा जो है कदम माना जाता है। इसके अलावा भारत के द्वारा चीन के पड़ोसी देश जिसके साथ चीन की शत्रुता रही है, चीन का जो है संघर्ष रहा है, जैसे जापान है, दक्षिणी कोरिया है, इसके अलावा जापान और दक्षिणी कोरिया है और इसके अलावा जो है इंडोनेशिया के साथ भी उसका संघर्ष रहा, फिलीपींस। तो भारत इन देशों के साथ अपने संबंधों को मजबूत बनाने की लगातार कोशिश कर रहा है। इसके अलावा भारत के द्वारा एक्ट ईस्ट पॉलिसी 2014 से शुरू की गई है और इसमें अपनी सक्रियता को दक्षिणी पूर्वी एशिया के देशों में बढ़ा दिया गया है और इस सक्रियता के बढ़ने के नाते चीन को, इसे भी चीन को कम्बैट करने, चीन को नियंत्रित करने की नीति के रूप में ही देखा जा रहा है। इसके अलावा आपने अभी देखा होगा कि भारत के द्वारा दक्षिणी वियतनाम के हो ची मिन्ह शहर में सैटेलाइट सैटेलाइट ट्रैकिंग और इमेजिंग सेंटर स्थापित किया गया है। इसके अलावा आपने देखा कि भारत के द्वारा नाविक रीजनल जीपीएस सिस्टम विकसित किया गया है, जिसके माध्यम से भारत दक्षिणी चीन सागर, पूर्वी चीन सागर के क्षेत्रों में अपनी, अपना जो है स्पेस इन्विजिलेशन करने की क्षमता प्राप्त कर गया है। तो इसके अलावा भारत के द्वारा परम बिलिम नाम से सुपर कंप्यूटर वियतनाम में लगाया गया है। खुद आपने देखा अभी जो है कजाकिस्तान में लगाया गया है। इसको भी चीन को चारों तरफ से घेरने की दृष्टि से भारत के प्रयासों को माना जा रहा है। इसके अलावा भारत के द्वारा हिंद महासागर के देशों के साथ व्यापार, रक्षा और समुद्री सहयोग को तेज़ी से बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। तो इस कोशिश को भी भारत का चीन को, जो चीन के द्वारा भारत को घेरा जा रहा है, उसको जो है काउंटर करने के प्रयास के रूप में ही देखा जा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि भारत के द्वारा चीन को रोकने का या चीन को काउंटर करने का प्रयास नहीं किया जा रहा है, बल्कि किया जा रहा है। और इसके अलावा आपने देखा कि Indian Ocean Rim Regional Association for Cooperation, him तच्छेस जिसे कहा कहते हैं आप, हिंद महासागर के जितने भी तटवर्ती देश हैं, इसमें भारत और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा ज्वाइंट रूप से अपनी सक्रियता बढ़ाई गई है। इसके अलावा जी फोर स्ट्रेटजिक ग्रुप में भी बनने वाला है, जी फोर सामरिक समूह बनने वाला है और यह भी भारत की सक्रियता के कारण ही संभव होने वाला है और यह माना जाता है इसके बनने से जो भारत की हिंद महासागर, दक्षिणी चीन सागर आदि के क्षेत्रों में उपस्थिति और मजबूत होगी। इसके अलावा भारत ने अबोर योजना का भी विरोध किया, वन बेल्ट वन रूट योजना का विरोध किया, जबकि कोई भी देश विरोध नहीं कर रहा था। इसको भी एक अच्छा प्रयास माना जाता है। भारत के द्वारा नेपाल, भूटान, बांग्लादेश के बीच मोटर वाहन समझौता किया गया, इसको भी बहुत अच्छा प्रयास माना जा रहा है। इसके अलावा भारत के द्वारा सार्क के स्थान पर बिम्स्टेक में अपनी सक्रियता को बढ़ाया गया है और बिम्स्टेक को हम लोग मजबूत बनाने का प्रयास कर रहे हैं, तो इसको भी एक तरीके से भारत का अच्छा प्रयास माना जाता है जो चाइना को काउंटर करने के संदर्भ में। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि भारत के द्वारा भी चीन के जो है घेरेबंदी को काउंटर करने के लिए, बैलेंस करने के प्रयास किए जा रहे हैं। तो इसको आप विशेष रूप से ध्यान देंगे।